हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है vivek mishra trading में। हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात करने वाले हैं Brightcom Group लिमिटेड है। देखिए कंपनी काफी शानदार है ही फाइनेंशियली, तो इसी के ऊपर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ऑलरेडी मैं आपको बहुत बहुत बार रिकमेंड कर चुका हूं कि Brightcom Group को खरीदिए, पांच रुपए से पचास रुपए तक जाएगी और ये long term बेसिस के लिए काफी तगड़ा शेयर मिला है, जो कि कंडीशन वाइज काफी कुछ तय करता है। कंपनी फंडामेंटली भी काफी दुरुस्त है, डेप्ट फ्री है और कंपनी अच्छा प्रदर्शन किए जा रही है। तो अभी इसकी करंट कंडीशन के ऊपर हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि अभी कैसा परफॉर्म कर रही है और इसी की कंडीशन को अभी लेटेस्ट तरीके से समझेंगे, क्योंकि शेयर ऑलरेडी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, थर्टीन रुपीज के अराउंड अभी trade कर रहा है। तो मतलब हम लोगों को देखिए क्लियरली यहाँ के प्राइस की आप देखेंगे तो हम लोग ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट का रिटर्न पा रहे हैं। और देखिए जब सिक्स रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे पे trade कर रहा था तो मैंने डायरेक्ट आपको सिक्स रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे पे बाई का नहीं बताया था, मैं आपको डिप बताया था फाइव रुपीज़ सेवेंटी फाइव पैसे या जो भी बताया हो। स्टिल हम लोग हंड्रेड परसेंट अचीव कर चुके हैं। और देखिए इसमें इन्वेस्टमेंट मेरी ही है, पर ये नहीं है कि मैंने इसमें एक लाख इन्वेस्टमेंट कर दिया है, कम इन्वेस्टमेंट किया है, पर ऐसा है कि इससे रिटर्न तगड़ा मिलेगा क्योंकि long term बेसिस पे है। तो धीरे धीरे अगर और मूड बना, जैसे जैसे नंबर स्ट्रांग हुए वैसे वैसे इन्वेस्टमेंट इसमें और बढ़ा सकते हैं। इस टाइप का ये शेयर था, मैंने आप लोगों को सजेस्ट भी किया था कि आप लोग इसमें बाय करिए। देखिए जब मैंने इसको आपको फर्स्ट टाइम एक्सप्लेन किया था, फाइव मंथ पहले एक्सप्लेन किया था, फर्स्ट टाइम इसको एक्सप्लेन किया था उस टाइम पे, और उसी टाइम पे हमने थ्री आई इन्फोटेक के बारे में भी डिस्कस किया था। थ्री इन्फोटेक हम लोगों ने काफ़ी उसको घुमाया, सिक्स रुपीज़ से लेके नाइन रुपीज़ वाला जो था राउंड काफ़ी बार लगाया, पर कुछ बहुत बड़ा उससे हासिल नहीं हुआ। पर ब्राइटकॉम क्या, क्योंकि इसके बहुत सारी कंडीशन बेहतर है, तो अभी उसी को डिस्कस करते हैं। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए देखिए ड्रेस जो ब्राइटकॉम है अभी कैसा परफॉर्म कर रहा है। ये तो ओल्ड वीडियो का पार्ट हो गया, फोन में पहले डिस्कस किया था, ऑलरेडी हंड्रेड परसेंट से ज्यादा का रिटर्न कंपनी प्रोवाइड कर रही है। तो अभी करंटली कैसा रनअप कर रही है उसके बारे में देखते हैं। थर्टीन रुपीज थर्टी फाइव पैसे के आसपास है, टेन परसेंट का अपर सर्किट लगाया है। जून अट्ठाईस के इसके नंबर आने हैं, मतलब क्यू फोर के नंबर आएंगे, तो उसमें अभी टाइम है आपके पास अभी, ठीक है। बेसिक ई पी एस जो है नाइन का है, मार्केट कैपिटल जो है वो नॉर्मल से लो में आ जाती है। थोड़ा बहुत डिविडेंड भी कंपनी ने प्रोवाइड किया था, जबकि बहुत पेनी स्टॉक है।
प्राइस अर्निंग रेशियो आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये अंडर वैल्यूड है, इसीलिए मैं आपको बोला था कि आप इसमें इन्वेस्टमेंट करिए। अभी कंपनी ग्रोथ नहीं की है, ये एक तरीके से अंडरडॉग कह लीजिए, और ये ग्रो करेगा तो बहुत तगड़ा भागेगा। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सर्विसेज से आ जाता है, कंपनी अच्छा परफॉर्म कर ही रही है, तो अभी इसी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। और देखिए पुराना ब्रेक पॉइंट जो था उसको भी इस शेयर ने ब्रेक कर दिया, तो जो लोग भी होल्डिंग अपनी बनाए रखे हैं बनाए रखिए। देखिए शेयर पक्का जाएगा और अभी तो फोर फाइव मंथ ही हुए हैं और ऑलरेडी इतनी अच्छी ग्रोथ दिखा रहा है। अब ऐसा नहीं है कि कंटिन्यू ग्रोथ दिखाता रहेगा। आप थर्टीन रुपीज थर्टी पैसे पे अभी हम लोग चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। वन हफ्ते बाद, टू हफ्ते बाद, वन वीक टू वीक बाद इसमें जो है थोड़ी बहुत करेक्शन भी देखने को मिलेगी। अब ऐसा है नहीं कि आ, आपको प्राइस एकदम ट्वेल्व रुपीज तक भी जा सकता है, पर आपको क्या है, आप तो लॉन्ग व्यू रख के चल रहे हैं, तो ये करेक्शन वाला फेज कंप्लीट होने के बाद ऐसा थोड़ा ना है कि मार्केट यहीं पे रुकेगी। आपको मैं बताऊं, सेंसेक्स एक टाइम पे थाउजेंड रुपीज के अराउंड था, और जो लोग उस टाइम से होल्ड करके, शायद ही कोई हो अपने India में जिसने वन थाउजेंड का बाई किया सेंसेक्स और अभी तक होल्ड करके रखा है, या जो उस टाइम पे बहुत लोग बोल रहे थे कि देखिए बोलने वाली बात ऐसी हो गई। अब जैसे टाइटन में राकेश झुनझुनवाला जी की ही एंट्री तीन रुपीस के अराउंड थी, ठीक है। अभी वो शेयर बहुत से लोग हो सकता है उनके टाइम पे बहुत ज्यादा क्वांटिटी खरीदे हों तीन रुपए पे, पर वो लोगों ने पांच सौ रुपीस के पास ही प्रॉफिट बुक करके निकल गए होंगे, पर उन्होंने अभी तक होल्ड करके रखा है और शेयर का प्राइस इलेवन हंड्रेड तक trade कर रहा है। तो इस तरीके से आपको long term अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपको लंबा सोचना है। ऐसा नहीं कि थोड़ा सा करेक्शन आ गया, वन मंथ आपका शेयर नहीं चला तो आप तो एकदम टेंशन में आ गए कि ये तो खराब शेयर है, ये वो है वो है। तो ये सब चीजें इतना मत फॉलो करिए। long term से जो कर रहे हैं वो धीरे धीरे उनका पेशेंस स्ट्रांग हो जाता है, पर जो न्यू बिगनर्स आते हैं वो कमेंट में, क्योंकि वही लोग नॉर्मली वीडियो देख रहे होते हैं और उनको ही इतने ज्यादा डाउट होते हैं और वो लोग पता नहीं क्यों फेक वीडियोस पे इतने क्लिक कर देते हैं। अब आपको देखिए क्लियरली आपको पता लग रहा है कि दस रुपए का शेयर है, कोई बोल दे हजार चला जाएगा साल भर में, तो इसकी कोई कोई तुक बनता ही नहीं है कि ऐसे प्राइस एक्शन आए। हाँ, बहुत सी कंपनियां मैंने देखा है बहुत तगड़ा भी एक्शन दिया है, जैसे बायोफिल देख लीजिए, सेवन रुपीज से हमने पकड़ा था, थ्री हंड्रेड फिफ्टी तक गई, लगातार गई, कोई रुकावट के बाद थोड़ा सा करेक्शन आया फिर भी थ्री हंड्रेड फिफ्टी तक गई, और अभी जाके आप बायोफिल का प्राइस चेक करिएगा। तो ऐसे बहुत सी कंपनी हम लोगों ने डिस्कस कर रखी है, और हमेशा होता है अगर मैं आपको कुछ बता रहा हूं तो सही बताऊंगा, गलत बता के ना आपको फायदा है ना मेरे को फायदा है। अगर सही बताऊंगा तो आप लोग इन्वेस्टमेंट करोगे, अगर मेरी भी इन्वेस्टमेंट है उसमें तो हो सकता है कि थोड़ा बहुत प्राइस का एक्शन चेंज हो, वैसे भी उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि कंपनी में फाइनेंशियली और बाकी चीजों को चेक करके इन्वेस्टमेंट करता हूँ। तो इस हिसाब से आपको भी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। अभी देखिए करंटली अच्छा परफॉर्म कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सारी जगह इसका कंट्रियों में आउट, अपने India के अलावा भी बहुत सी कंट्रियों में इसका बिजनेस है, काफी अच्छा कर रही है, आप इसको चेक कर सकते हैं इसकी प्रोफाइल को। तो अभी देखिए फाइनेंशियली बुक वैल्यू इसकी फिफ्टी नाइन रुपीज अराउंड है। तो इसीलिए मैं आपको कहता हूं कि फिफ्टी का टारगेट लेके चलिए long term बेसिस पे। फेस वैल्यू टू है तो वन टाइम अगर फ्यूचर में स्प्लिट होना हुआ तो हो सकती है। आर ओ ई बहुत शानदार है, थोड़ा बहुत डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है, अच्छा परफॉर्म कर रही है नो डाउट। उसके बाद देखिए कैपिटल एम्प्लॉयज को भी अच्छा दे रखा है, प्रॉफिट ऑल टाइम हाई भी one hundred fifty nine rupees तक गया। प्रमोटर्स की होल्डिंग thirty six point eight percent है, तो ये फोर्टी से लो है पर फिर भी चल जाएगा, क्योंकि अब देखिए पेनी स्टॉक में है, थोड़ा बहुत तो हम लोगों को भी झेलना पड़ेगा इसका अप डाउन का जो होता है। बाकी प्रॉफिट ग्रोथ इतनी बढ़िया नहीं रही है, पर सेल ग्रोथ फिर भी सिक्स परसेंट मैनेज करके रखा है। Q one Q quarter growth जो है वो भी अच्छी है, रिटर्न ऑन एसेट भी अच्छा प्रोवाइड कर रही है। और मैं आपको प्रो कॉन्स बता दूं, कंपनी के डेप्ट फ्री हो चुकी है ऑलमोस्ट, बुक वैल्यू से आपको सही प्राइस से मिल जाती है। सेल ग्रोथ और बेहतर होगी ही, जाहिर सी बात है, भले ही होल्डिंग प्लस है पर ये कंपनी की अच्छाई के लिए है, इसको आगे इन्वेस्टमेंट करके ग्रोथ होगी। और मैं आपको चीज बताऊं, आप मार्च दो हज़ार सोलह से देखिए इसका नंबर बढ़ते रहा है। यहाँ पे आप सितंबर से दिसंबर की सेल देखिए, ये सब चीजें हैं सिंपली सा आप ये खुद नोटिस कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि जो बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट है, बहुत ज़्यादा पढ़ाई लिखाई किया है वही जान पाएगा इसको, तो ऐसा भी नहीं है। बाकी कंडीशन अच्छी है मार्केट में, अच्छा कैश फ्लो भी ठीक है, पर अभी क्वार्टर फोर के नंबर आने के थोड़े टाइम है तो वो भी एक चीज़ रहती है। ओवरऑल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। शेयर होल्डिंग पैटर्न से कंडीशन अपने आप बेहतर होगी, एफ I D S की होल्डिंग बढ़ जाएगी, मुझे पता है। अभी भले ही पब्लिक ऑलरेडी पब्लिक ने काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट इसमें कर रखा है, प्रमोटर्स की होल्डिंग भी बढ़ती रहेगी, जिस हिसाब से इसके नंबर बेहतर होते रहेंगे। चार्ट पे बात करें ट्रेस तो देखिए सिक्स रुपीज अराउंड हम लोगों ने बाई करके तब से होल्ड कर रखा है, और अभी देखिए करंटली कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है, थर्टीन रुपीज थर्टी फाइव पैसे। तो आप इसको होल्ड रखिए, थोड़ी बहुत अगर करेक्शन आती है, अगर आपका बहुत लॉन्ग व्यू है, अगर लॉन्ग व्यू नहीं है तो आपकी मर्जी है, प्रॉफिट आप बुक कर सकते हैं, मैं कौन सा रोकने वाला होता हूं। तो नेक्स्ट टारगेट अभी हम लोगों को जो, क्योंकि ये ब्रेकआउट ब्रेक पॉइंट दे दिया है, तो अब जहां पे भी करेक्शन आए उसके बाद से वापस से हम लोगों ने थोड़ा वेट करना है, क्योंकि लॉन्ग टारगेट हम लोग लेके चल रहे हैं। तो सिक्सटीन रुपीज का अब टारगेट यहाँ से नजर तो आ रहा है ट्रेड, पर अब लॉन्ग व्यू अगर आप रखते हैं तो उसमें तो आपको वेट करना ही पड़ेगा, क्योंकि उसका अभी कोई भी यहाँ पे इंडिकेटर भी नहीं बताएगा आपको कि आने वाले टाइम पे, यही बता सकती है ग्रोथ, जो कि ग्रोथ लगातार इसमें बनी पड़ी है। तो शेयर अच्छा परफॉर्म कर रहा है, आप लंबे टाइम के लिए अभी भी होल्ड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। फ्रेश एंट्री आप लेना चाहते हैं तो आपको जितने भी रेजिस्टेंस लेवल वाली लाइन है उसी के आसपास लीजिए, ताकि आपको एक सही टिकाव पे मिल जाए। अभी देखिए ये लगातार इतना ग्रोथ कर चुका है, तो आपको करेक्शन पे ही बाय करना चाहिए। अब वो भी जाहिर सी बात है करेक्शन पता नहीं कब आएगी, तो आप इसको टेन रुपीज या इलेवन रुपीज के अराउंड इसमें एंट्री ले सकते हैं, पर आपको long term ही वेट करना पड़ेगा, क्योंकि long term बेसिस पे ही आपको तगड़े रिटर्न मिलेंगे। जैसे अब देखिए हमने फोर्थ मंथ रिटर्न के लिए वेट किया तो आपको हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिल रहा है, तो आप इसमें बुक भी कर सकते हैं, या आप लॉन्ग व्यू और रखते हैं तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट बढ़ा के और लंबा व्यू भी रख सकते हैं। ओवरऑल यही था update. Thanks for watching this video. मिलते हैं आपको नेक्स्ट ईयर के साथ नेक्स्ट वीडियो में।